Hello everyone, computer science diploma engineering के जो भी स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे हो तो आपके लिए वीडियो है। और Computer Science के अंदर जैसे जो भी स्टूडेंट अभी अब 3rd semester में हो गए या 5th semester में हो गए, आपका कोर सब्जेक्ट ऑलरेडी स्टार्ट हो गया कि अभी आपको Computer Science से रिलेटेड सब्जेक्ट पढ़ाया जाने लग गया होगा कॉलेज में। ओके, और आपको कॉलेज की पढ़ाई समझ में आ रही होगी कि कॉलेज का पढ़ाई किस तरह से होता है। और आपको जॉब अगर आपको चाहिए, अगर आप ये चाह रहे हो कि 3 साल में आपका प्लेसमेंट हो जाए, फाइनल ईयर में प्लेसमेंट हो जाए, तो आपको थोड़ा सा आपको एडिशनल चीजें सीखना पड़ेगा, प्रैक्टिकली पढ़ना पड़ेगा, प्रैक्टिकल वे में सीखना पड़ेगा। अदरवाइज आप ये सोचोगे कि कॉलेज से खत्म होते ही, चूंकि मुझे डिप्लोमा में एडमिशन हो गया है और मैं और dseu के कॉलेज में हूँ तो कंपनी जाएगी, प्लेसमेंट हो जाएगी, तो ऐसा आपका भ्रम है। आपको प्लेसमेंट होगी, लेकिन कंडीशंस आपके अंदर वो कुछ ना कुछ तो स्किल वो चेक करेंगे जिस बेस पे आपका प्लेसमेंट होगा। आप केवल semester पेपर क्लियर कर लोगे वो किसी तरह से, तो उस बेसिस पे प्लेसमेंट नहीं होता है। आप खुद सोच के देखो, as a hiring company search कर, मतलब अपने आप को हायरिंग बॉडी बना के देखो कि क्या आप अपने आप को हायर कर पाओगे, आपके पास क्या स्किल है अभी डिप्लोमा के अंदर, या क्या सीख रहे हो एडिशनल। तो चीजें आपको कुछ ना कुछ एडिशनली सीखना पड़ेगा जो आपसे फील्ड से रिलेटेड हो। चाहे अब अभी तक आपको मुझे जैसा, जैसा कि मैं देखता हूँ बहुत सारे बच्चे आते हैं हमारे पास, तो देखता हूँ फर्स्ट ईयर कंप्लीट हो गया है, जबकि बहुत सारे बच्चे को सी पढ़ना था, सी प्लस प्लस, अब उनको सी, सी प्लस प्लस अभी तक नहीं आ रहा है और फर्स्ट ईयर कंप्लीट हो गया, सेकेंड ईयर में आप लोग इन कर चुके हो। तो आपको सी, सी प्लस प्लस भी अगर अच्छे से नहीं आ रहा है और आप अपने आप को बोलो कि मैं Computer Science से डिप्लोमा कर चुका हूं, तो फिर आप अपने आप को कैसे जस्टिफाई करोगे। तो इसीलिए इंपॉर्टेंट है कि आपको जो कुछ लैंग्वेजेस हैं, बेसिक लैंग्वेजेस हैं जो डिप्लोमा स्टूडेंट्स को आना चाहिए, सी है, सी प्लस प्लस है, पाइथन है, जावा है, इस तरह के लैंग्वेज आप पे कमांड होना चाहिए। ओके, चाहे वो सब्जेक्ट में हो या नहीं हो, क्योंकि जब कंपनी आएगी, जब तक आप अपने आप को एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी या अपने आप को बाकी लोगों से डिफरेंट नहीं दिखाओगे तब तक आपको प्लेसमेंट नहीं होगा। तो इसीलिए आप लोग अपने अंदर जो भी टाइम मिलता है, I know कि आपका कॉलेज है मंडे टू फ्राइडे कॉलेज है, 5 दिन कॉलेज है, 2 दिन छुट्टी मिलता है, तो अभी ये 3 साल, मैंने पहले भी बोला था जब आपका एडमिशन हुआ था, ये 3 साल पूरा अपने आप के लिए दे लो। ये मत सोचो कि हमें 2 दिन मस्ती करना है, एंजॉय करना है, ये करना है। आप अपने आप को टाइम को यूटिलाइज करो। अदरवाइज क्या होगा कि 3 साल बाद फिर 1 साल बैठ के आप तैयारी करोगे, फिर इंटरव्यू दोगे, और जैसे ही आपको गैप आ जाएगा फिर आपको जॉब लेने में भी दिक्कत हो जाता है। ओके, अगर नहीं जानते हो तो जान लो कि जैसे जैसे आपका डिप्लोमा के बीच और डिप्लोमा और जॉब के बीच गैप बढ़ते जाएगा, जॉब लेने में भी दिक्कत होगा। तो इसीलिए हमें कोशिश ये करना चाहिए कि एज अ फ्रेशर जैसे कॉलेज से निकले या कंपनी में प्लेसमेंट में जॉब हो जाए या कॉलेज से निकलते ही जॉब हो जाए, अदरवाइज बीच का जो भी गैप होगा उसका आपको जस्टिफिकेशन देना पड़ेगा कि आपने ये गैप क्यों किया।
ओके, इवन तो मैं भी किसी को हायर करता हूं अपने ऑफिस में तो मैं भी पूछता हूं कि बीच में आपने गैप में क्या किया है, क्या कुछ एडिशनल सीखा। कोई अगर कोई ऐसा बोल दे कि मैं घर चला गया था तो that is not the justified answer. Okay, justified answer ये होना चाहिए कि हाँ मैंने इस बीच में कुछ लर्निंग किया, मैंने एक अलग से कुछ स्किल सीखा है, तो एक अलग जेन्युइन आंसर है। बट अगर आप ये बोल दोगे कि मैंने कुछ नहीं किया, घर चला गया, ये चला गया, तो उस केस में आपको फिर दिक्कत होगा। तो इसीलिए हम उस टाइम को वेस्ट ना करें कि ऐसा ना हो कि डिप्लोमा करने के बाद हमें तीन साल बैठना पड़े, तीन सॉरी डिप्लोमा करने के बाद एक साल हमें बैठ के जॉब सर्च करना पड़े। उससे अच्छा है कि अभी के टाइम को हम यूटिलाइज करें। और सेमेस्टर का पेपर आपको समझ में आ गया होगा कि इतना टफ नहीं होता है निकालना, बट आपको स्किल डेवलप करना पड़ेगा, अपने अंदर एडिशनल स्किल्स सीखना पड़ेगा। तो इसलिए आप लोग बहुत सारे बेसिक कोर्सेज है जो आप सीख सकते हो, जो Computer Science से रिलेटेड है और अच्छे कंपनी में जा सकते हो। ओके, किसी भी कॉलेज का जो प्लेसमेंट होता है नॉर्मली 20% 30% बच्चे का होता है, बाकी बच्चे क्या करेंगे, तो अपने आप को जब तक डिफरेंट नहीं दिखाओगे तब तक आपको प्लेसमेंट होने में दिक्कत होगा। तो डिफरेंट दिखाने के लिए ये नहीं कि आप नया सूट बूट पहन लिए या अच्छे से कपड़ा पहन लिए, that is not the different. आपके स्किल में क्या डिफरेंस है बाकी स्टूडेंट से, वो मैटर करता है। तो जो भी स्टूडेंट्स आप लोग इस वीडियो को देख रहे हो और Computer Science से हो, अगर यहाँ तक देखे हो तो I know कि आप सीरियस स्टूडेंट्स हो, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स होगा कि 10 सेकंड 15 सेकंड 1 मिनट तक ही चले गए होंगे। अगर आप यहाँ तक देख रहे हो तो आप सीरियस हो, और अगर थोड़ा सा और सीरियस हो तो एक बार मैं आप लोगों को मॉड्यूलेशन डिजिटल में इनवाइट करना चाहता हूं कि आप लोग इस संडे, जो अभी अपकमिंग संडे है, अभी आप वीडियो देख रहे हो, मैं बता देता हूं संडे मीन्स कि आज 23 है, चौबीस, पच्चीस, पच्चीस को, पच्चीस अगस्त को आप लोग मॉड्यूलेशन इंस्टीट्यूट, मॉड्यूलेशन इंस्टीट्यूट आप विजिट करो, जहां पे आपको प्रॉपर गाइड किया जाएगा कि ऐसा कौन सा कोर्स है जो आप कर सकते हो। मैं थोड़ा आपसे भी बात करना चाहता हूं कि आपको कॉलेज में क्या सिखाया गया है, क्योंकि कुछ स्टूडेंट से मैं पूछा हूं, बहुत सारे स्टूडेंट्स आते हैं तो मुझे पता चला कि आप लोग को बहुत कुछ ऐसा चीजें हैं जो अभी नहीं सिखाया गया है, तो आपको वो जरूरी है सीखना, और वो हो सकता है कि मॉड्यूल में होगा भी नहीं। तो आप लोग वीकेंड में आके, सैटरडे संडे आके कुछ स्पेशल, कुछ स्पेशल चीजें लर्न कर सकते हो, स्पेशल स्किल लर्न सकते हो, जिसके बेसिस पे आपको इजीली जॉब मिल जाए। तो आप लोग इस संडे 25 अगस्त को जो भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड हो, एक घंटे का सेशंस होगा, ओरिएंटेशन सेशंस होगा, जिसमें आपको फ्यूचर स्कोप बताया जाएगा कि क्या-क्या स्कोप है, किस किस फील्ड में जा सकते हो, किस फील्ड का क्या पैकेज मिलने वाला है, किस तरह की कंपनी इसमें आने वाली है, एमएनसी कंपनी किधर मिलती है। ओके, तो ये सारे गवर्नमेंट सेक्टर में जिसको जाना है वो कैसे जा सकते हैं, तो सारे चीजें आपको डिटेल में बताया जाएगा। आप लोग बस नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने एक गूगल फॉर्म डाल दिया है, आप उस गूगल फॉर्म को फिल कर लेना ताकि मुझे ये पता चल जाए कि ये सारे स्टूडेंट्स आप आने वाले हो। फिर आपको एक कंफर्मेशन मैसेज भी चला जाएगा, टाइम वेन्यू जो भी है आपको डिटेल पता चल जाएगा। फिर आप लोग जरूर विजिट करना, ये सेशन आपके लिए बहुत बेनिफिशियरी होने वाला है और बहुत हेल्पफुल भी होने वाला है। ओके, आप मैं ये नहीं बोलता हूँ कि आप मेरे यहाँ कोर्स ज्वाइन करें, ये करो, ऐसा कुछ भी नहीं है। एटलीस्ट आप समझो मार्केट को, जहां से नॉलेज मिले ना ले लेना चाहिए। तो आप लोग एक बार विजिट करो, आपको चीजें समझ में आएगा। Okay, thank you.